हेलो दोस्तों, मैं हूं Rimita, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज जो मूवी मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मूवी है और इस मूवी की कहानी TRUE EVENT और शाफिक के एक्सपीरियंस पे बेस्ड है और इस मूवी को डायरेक्ट भी शाफिक ने ही किया है, जो कि है PenunggangAgama यानी कि रिलीजियस राइटर। दोस्तों, इस मूवी के दो पार्ट हैं, जिनमें से आज पहला पार्ट मैं आप सबके लिए एक्सप्लेन करने वाली हूँ। ये मूवी आई थी 2021 में। इस मूवी को I am D B पे रेटिंग 5.9 की मिली है। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी की शुरुआत होती है जहां हम एक औरत को पोजेस्ड देखते हैं और उस पे एक आदमी एक्सॉर्सिज्म कर रहा होता है और उस आदमी के पीछे हम दो शैतानों को खड़ा हुआ देखते हैं। और दोस्तों, ये आदमी है तो काजी, जो कि रिलीजियस हीलर है और उसकी वाइफ है हुदा, और ये दोनों एक औरत को हील करने आए होते हैं और उस औरत का हस्बैंड तोकाजी को हील करने के लिए कुछ पैसे देता है, जिसके बाद हम एक फैमिली को देखते हैं जिसमें है आमिर, जो कि हॉस्पिटल में काम करता है, उसकी वाइफ एना जो कि बच्चों को कुरान पढ़ाती है और उसकी एक बेटी जिसका नाम है सारा। यहाँ पे हम आमिर के पिता और उसकी माँ को भी देखते हैं जिनका नाम है हाफिजम और मरिया। मरिया आमिर को कुछ कप केक खाने के लिए देती है, लेकिन आमिर उन्हें खाने से मना कर देता है और वहाँ से चला जाता है। आमिर को मरिया बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि वो उसकी सौतेली माँ है। रात को आमिर सारा के पास जाता है, जब हम जान पाते हैं कि सारे स्कूल के बच्चे सारा को उसकी माँ के नाम से चिढ़ाते हैं और कहते हैं कि उसकी माँ एक विच है, लेकिन आमिर सारा को समझाता है। यहाँ हम सारा और आमिर के बीच एक अच्छा रिलेशन देखते हैं, जिसके बाद एना आमिर को मरिया के साथ अच्छे से बिहेव करने के लिए कहती है। रात हो जाती है और हम मरिया को सोते हुए देखते हैं। जब कोई उसका नाम पुकारता है तब मरिया की नींद खुलती है। मरिया देखती है कि उसके कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था, लेकिन बाहर कोई भी नहीं था। मरिया दरवाज़ा बंद करके वापस जा रही होती है जब दरवाज़ा वापस अपने आप खुल जाता है और अचानक से मरिया को अपने पीछे खून से लथपथ एक आदमी दिखता है जो उस पर जोर से चिल्लाता है। ये देख के मरिया चिल्लाती है। तब सभी लोग उसके पास आते हैं। मरिया एकदम सहम गई थी और अब एना उसके फेस पे हाथ रख के कुछ पढ़ती है और मरिया सदमे से बाहर आती है। जब मरिया से पूछा जाता है कि उसने क्या देखा तो वो आमिर की तरफ इशारा करती है, जो कि आमिर को भी समझ में नहीं आता। अगले दिन मरिया और हाफिजम अपने दोस्त से मिलने जाते हैं, जहां मरिया अपने साथ हुए कल रात के इंसिडेंट्स के बारे में बताती है, जिस पे इन लोगों के दोस्त एक टीचर का नंबर देते हैं जो कि बहुत फेमस है और वो इनकी हेल्प कर सकता है, क्योंकि हाफिजम जैसे सक्सेसफुल लोगों के कई दुश्मन होते हैं। अब इसके बाद हम सारा को देखते हैं जो कि घर आती है, जहां वो अपनी माँ को खड़ा हुआ देखती है और वो अपनी माँ को पुकारती है, लेकिन उसकी माँ उसकी आवाज़ नहीं सुनती और एक कैबिन की तरफ चली जाती हैं। सारा भी उनका पीछा करते हुए उस कैबिन में जाती है, जहाँ उसे लकड़ी के पीछे वही आदमी खून से सना हुआ दिखता है और वो सारा को डराता है।
डर के मारे जब सारा बाहर आती है तो उसे अपनी असली माँ मिलती है। सारा बहुत घबराई हुई थी, लेकिन ऐना उसे संभालती है और ये बात वो आमिर को कॉल पे बताती है। लेकिन आमिर कहता है कि सारा तो पहले भी ऐसी चीजें देख चुकी है और जब तक वो घर आता है तब तक ऐना उसे संभाले। यहाँ हम आमिर के एक दोस्त को भी देखते हैं जिसका नाम है हाफिज। अब हाफिज आमिर से पूछता है कि क्या उसकी बेटी को भूत दिखते हैं, तो हो सकता है कि वो भूतों को देख सकती है, लेकिन जब तक आमिर अपनी आंखों से ऐसी चीजों को नहीं देखता तब तक वो उन पर विश्वास नहीं करता। और उसी रात मरिया अपनी दवा खा रही होती है जब मग अपने आप खिसक जाता है। मरिया मग को वापस अपनी तरफ खिसकाती है तो एक हाथ उसका मग रोक देता है और मरिया को एक भयानक औरत डराती है और मरिया की हालत काफी खराब हो जाती है। ये बात ऐना आमिर को कॉल करके बताती है। इधर हाफिजम ने तोकाजी को बुला लिया था जिसका नंबर हाफिजम के दोस्तों ने उन्हें दिया था। तोकाजी बताता है कि वो चीज़ मरिया के बगल में ही खड़ी है, जिसके बाद तोकाजी मरिया से उसकी माँ का नाम पूछता है। अब तोकाजी मरिया के अंदर के जिन से पूछता है कि वो क्या चाहता है, तो वो जिन हाफिजम की तरफ इशारा करता है, जिसके बाद तोकाजी उस जिन को मरिया की बॉडी से निकाल देता है और कुछ लकड़ियां मरियम के ऊपर डालता है। और तभी वहाँ आमिर पहुँचता है, जिसे तोकाजी का उसके घर पे आना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। लेकिन आमिर के पिता तोकाजी की मदद पाके संतुष्ट थे। आमिर अपने पिता से अपनी माँ को हॉस्पिटल ले जाने के लिए कहता है, लेकिन हाफिजम कहते हैं कि डॉक्टर मरिया का इलाज नहीं कर सकते। अब आमिर अपनी बेटी सारा से पूछता है कि क्या हुआ था, जिस पे सारा बताती है कि ऐना ने उसे उसके रूम में ही रहने को कहा था। लेकिन सारा यहाँ आमिर को बताती है कि वो चीज़ करीब है और सारा उससे डरी हुई है और अब वो चीज़ घर के अंदर आना चाहती है, लेकिन आमिर सारा को संभालता है। अब अगले दिन ऑफिस में आमिर देखता है कि तोकाजी की एक वेबसाइट है और उसके लोगों को हील करते हुए वीडियोस हैं जो कि वायरल हो गए थे, और यही बात वो अपने दोस्त हाफिज को बताता है। आमिर को तोकाजी पे विश्वास नहीं था। हाफिज पूछता है कि क्या आमिर को supernatural पे विश्वास नहीं है, लेकिन आमिर को इस पे विश्वास है। लेकिन वो कहता है कि ऐसी चीज़ों की आड़ में तोकाजी जैसे लोग लोगों को धोखा देते हैं। अगले सीन में हम तोकाजी को आमिर के घर पे देखते हैं, जो वहाँ पड़ा हुआ पानी हर तरफ छिड़क रहा होता है क्योंकि वो घर को चारों तरफ से सुरक्षित करना चाहता था। जिसके बाद तोकाजी हाफिजम को एक बॉटल में पानी देता है और कहता है कि मरिया को ये पानी रोज सुबह पीना होगा, लेकिन उसकी एक पाबंदी है कि मरिया को तीन दिन तक अकेले उस कमरे में रहना होगा और कोई उस कमरे में नहीं जाएगा। तभी आमिर आता है जो पूछता है कि इसकी क्या गारंटी है कि सब सही होगा और मरिया की हालत फिर से नहीं बिगड़ेगी। तब हाफिजम तोकाजी को शुक्रिया अदा कहता है और तोकाजी हुदा के साथ चला जाता है। तोकाजी के जाने के बाद आमिर और उसके पिता में बहस हो जाती है क्योंकि हाफिजम को लगता है कि आमिर मरिया का इलाज डॉक्टरों से करवा के उसे पागल साबित करना चाहता है क्योंकि मरिया उसकी सौतेली माँ है।
उसी रात ऐना आमिर को बताती है कि तोकाजी कोई एग्जॉर्सिस्ट नहीं है बल्कि एक जादूगर है और जो तोकाजी कर रहा है वो इस्लाम के लॉ के खिलाफ है और ऐसे लोग ऐसा पहनावा पहनते हैं ताकि वो लोगों को धोखा दे सकें। ऐना यहाँ ये भी कहती है कि हज के यात्री झाड़ फूक नहीं करते। यहाँ हमें पता लगता है कि ऐना के पिता भी एग्जॉर्सिस्ट थे जो उसे रुकिया यानी कि एक्सॉर्सिज्म करना सिखाते थे, इसीलिए वो जानती है कि तोकाजी एक जादूगर है। अब ऐना यहाँ कुछ ऐसी बातें बताती है जो तोकाजी को गलत साबित करती हैं, क्योंकि तोकाजी जो पढ़ रहा था वो लाइंस क्लियर नहीं थी और उसे नहीं पता कि वो कुरान की कौन सी आयत पढ़ रहा था। और जिन्स को भगाने के लिए विदारा की पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि हदीस में लिखा है, और तोकाजी झाड़ू की लकड़ियों का इस्तेमाल कर रहा था। ऐना का मानना है कि तोकाजी हाफिजम की प्रॉपर्टी हथियाना चाहता है, लेकिन आमिर के पास ऐसा कोई भी प्रूफ नहीं है, इसीलिए वो ऐना की बातों पर ध्यान नहीं देता। अगले दिन हाफिजम तोकाजी के यहाँ जाकर उससे पूछता है कि उसकी वाइफ पे काला जादू करके उसे मारना कौन चाहता है, जिस पे तोकाजी कहता है कि इसके पीछे आमिर है, क्योंकि हाफिजम की आमिर से एक बार लड़ाई हुई थी और आमिर को कुछ लोगों ने उकसाया है, जिस वजह से आमिर बदला लेना चाहता है। तोकाजी कहता है कि हाफिजम अपने बेटे से बात करे क्योंकि आमिर एक अच्छा बेटा है। तभी ऐना हाफिजम को कॉल पे बताती है कि मरिया बेहोश हो गई है। घर आने पे पता लगता है कि पड़े हुए पानी को पी के मरिया की हालत खराब हो गई, जिस पे हुदा कहती है कि वो पानी मरिया को हील करने के लिए कुरान की वर्सेस पढ़ के दिया गया था, लेकिन आमिर कहता है कि मरिया के ब्लड टेस्ट से पता चल जाएगा कि तोकाजी ने पानी में क्या मिलाया था। इतनी बेइज्जती के बाद तोकाजी वहाँ से ये कह के चला जाता है कि उसे पैसे नहीं चाहिए और अब वो हाफिजम की कोई मदद नहीं कर सकता। हाफिजम आमिर के इस बिहेवियर से नाराज थे क्योंकि आमिर ने मरिया से कहा था कि वो उसकी माँ की जगह नहीं ले सकती, लेकिन आमिर ने इसके लिए माफी मांगी थी, जिसके बाद हाफिजम और आमिर के बीच में बहस हो जाती है क्योंकि हाफिजम को अपने बेटे पे नहीं बल्कि तोकाजी पे विश्वास था। लेकिन आमिर अपने पिता को विश्वास दिलाने की कोशिश करता है कि तोकाजी स्कॉलर नहीं है, लेकिन हाफिजम नहीं मानते और वो तोकाजी के घर जाकर आमिर की बिहेवियर के लिए उससे माफी मांगते हैं और उसकी हेल्प करने के लिए कहते हैं। इधर घर पे आमिर को सारा से पता लगता है कि मरिया के पानी में ऐना ने कुछ मिलाया था, जिसके बारे में आमिर ऐना से पूछता है कि उसने ऐसा क्यों किया था, लेकिन ऐना का कहना था कि उसने कुछ भी नहीं किया, सारा ने गलत देखा है। लेकिन आमिर का मानना है कि सारा झूठ नहीं बोलेगी। इस बात को लेकर इन दोनों के बीच में बहस हो जाती है और आमिर ऐना पे ब्लेम लगाता है कि ऐना मरिया से जलती है और वो दोष तोकाजी पे लगा रही है। जब आमिर बाहर आता है तो उसे मरिया पोजेस्ड मिलती है और मरिया के अंदर का जिन बताता है कि उसे ऐना ने बुलाया है जिसके बाद वो आमिर पे अटैक कर देती है और खुद के बचाव में आमिर ऐना का गला दबाने लगता है। तभी वहाँ हाफिजम आता है और आमिर को घर से निकाल देता है और अब हाफिजम को तोकाजी की कही बात पे विश्वास हो जाता है, जिसके बाद आमिर अपने परिवार को लेकर हाफिज के घर रुकने जाता है, जहां सारा बताती है कि जिन ने उससे ऐसा करने के लिए कहा था कि सारा बोले कि ऐना ने पानी में कुछ मिलाया है और वो ऐना को बदनाम करे, नहीं तो वो जिन आमिर को मार देगा, इसीलिए सारा ने झूठ बोल दिया था। इधर हम हाफिजम के घर पे तोकाजी और कुछ लोगों को देखते हैं और हाफिजम दस एकड़ की जमीन तोकाजी को उसके सेंटर के लिए देने वाला था। तभी आमिर आता है और अपने पिता को उन पेपर्स पे साइन करने से रोकता है और सबको बताता है कि तोकाजी ने जादू टोना किया है, लेकिन कोई भी उसकी बातों पे विश्वास नहीं करता क्योंकि तोकाजी ने उन लोगों की मदद करी थी। जिसके बाद आमिर कुछ पढ़ना शुरू करता है और उसके पिता को तकलीफ होना शुरू हो जाती है, जिसके बाद हाफिजम सबको जाने के लिए कहते हैं और आमिर से कहते हैं कि वो वापस इस घर में कदम न रखे। आमिर के जाने के बाद तोकाजी कहता है कि आमिर के आने के बाद ही हाफिजम को तकलीफ होना शुरू हो गई थी और उसी ने मरिया पे काला जादू किया है। जिसके बाद तोकाजी आज रात अपनी वाइफ हुदा को बुलाने की परमिशन मांगता है ताकि वो मरिया को हील कर सके। जब आमिर अपने परिवार और हाफिज को लेके जा रहा होता है तो अपने दोस्त को बताता है कि उसके पिता के साथ कुछ तो गड़बड़ है। तभी आयना के फोन पर मरिया का मैसेज आता है जो उन्हें तोकाजी के घर पे बुलाती है क्योंकि मरिया खतरे में है। ये लोग तोकाजी के घर तक पहुंचते हैं। तभी ऐना के फोन पर कॉल आता है और यहाँ आता है एक ट्विस्ट। वो कॉल मरिया का नहीं बल्कि तोकाजी की पत्नी हुदा का था, जो उन्हें बताती है कि उसने ये मैसेज करके उन्हें यहाँ बुलाया है और तोकाजी मरिया का रेप करने वाला है, जिससे शिर अल जूना का जादू गहरा जाएगा। जिसके बाद मरिया और हाफिजम पूरी तरह पागल होकर वही करेंगे जो तोकाजी कहेगा और ये डेविल से की गई डील है जो तोकाजी ने की है। जी हाँ दोस्तों, तोकाजी एक डेविल वर्शिपर है। हुदा बताती है कि वो अपने पति को किसी और औरत के साथ नहीं देख सकती, इसीलिए उसने आमिर से मदद मांगी है। लेकिन हाफिज का मानना है कि ये एक जाल है। लेकिन आमिर और ऐना घर के अंदर चले जाते हैं, जहां हुदा आमिर और ऐना से ये प्रॉमिस लेती है कि मरिया को बचाने के बाद आमिर तोकाजी और हुदा को वहां से जाने देगा और ऐना वादा कर देती है। तोकाजी मरिया के साथ गलत करने ही वाला था कि आमिर और ऐना आ जाते हैं, जिसके बाद तोकाजी और आमिर के बीच में लड़ाई हो जाती है। लेकिन तोकाजी आमिर को मार के वहां से भाग जाता है, जिसके बाद ऐना मरिया को दुआ से ठीक करके होश में लाती है। अब मरिया को हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाता है, जहां यही न्यूज़ चलती है कि फेमस हीलर तोकाजी के घर से सेटन वर्शिप का सामान मिला है और पुलिस हुदा और तोकाजी को ढूंढ रही है जो कि फरार हैं। और हाफिजम आमिर से माफी मांगता है कि उसने अपने बेटे पे विश्वास नहीं किया और जो बॉक्स तोकाजी ने ताबीज के साथ हाफिजम को दिया था वो बॉक्स हाफिजम हाफिज को डिस्ट्रॉय करने के लिए देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि तोकाजी हुदा को जान से मारने की कोशिश करता है क्योंकि हुदा ने उसके जादू को तोड़ दिया था। तभी वहाँ एक आदमी इमरान आता है। तोकाजी उस पर एक सेरेमनी करता है जिससे इमरान को लोग तोकाजी जैसा नहीं समझेंगे और तोकाजी इमरान का गला काट के उसका खून भर लेता है। ये करके तोकाजी ने एक सेक्रीफाइस ले लिया था उस इंसान का जो भगवान पे विश्वास नहीं करता था, और अब वो डेविल को बुलाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि डेविल हुडा की बॉडी को पजेस कर लेता है और तोकाजी उस डेविल की मदद मांगता है ताकि वो आमिर की फैमिली से बदला ले सके। इधर घर में आमिर पूरे घर में प्रेयर्स पढ़ना शुरू करता है। तभी लाइट चली जाती है और सारा पजेस्ड हो जाती है। और यहाँ एक और ट्विस्ट आता है कि सारा के अंदर वही जिन था जिसे ऐना के पिता ने निकाला था। वो आमिर को खींचता हुआ एक कमरे में बंद कर देता है और ऐना को सारा की आवाज में ट्रिक करता है, जिसके बाद ऐना उस जिन का असली चेहरा देखती है जो उसे हॉन्ट करता है। इधर कमरे में बंद आमिर प्रेयर्स पढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन जादू की वजह से वो पढ़ नहीं पाता और कुछ ही देर में सारा की आंख खुलती है जो कि नॉर्मल हो गई थी। लेकिन अब दोस्तों आमिर पॉजेस्ड हो चुका था जो अपनी फैमिली को मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन ऐना उसे प्रेयर्स पढ़ के आजाद करवा देती है। दोस्तों तोकाजी का जादू काम नहीं कर पा रहा था, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डेविल को खुश करने के लिए खून से नहा लेता है और कहता है कि वो वही करेगा जो डेविल कहेगा। डेविल तोकाजी को खुद की जिंदगी लेने के लिए कहता है, जिसके बाद वो आमिर की फैमिली को खत्म कर देगा और तोकाजी वापस जिंदा हो जाएगा। जिसके बाद तोकाजी खुद को मार लेता है और डेविल अपने कुछ शैतानों को आमिर के घर में भेजता है, जिन्हें आमिर प्रेयर्स की मदद से वहां से भगा देता है। अब डेविल के पास आमिर को डिस्ट्रॉय करने की ताकत नहीं थी और तोकाजी मर जाता है, जिसके बाद सब सही हो जाता है। दोस्तों अब इनका परिवार करीब आ गया था। तभी एक आदमी आमिर के पास अपनी माँ के लिए मदद मांगने के लिए आता है क्योंकि उसकी माँ पजेस्ड थी, लेकिन आमिर कहता है कि वो टीचर नहीं है, फिर भी वो उस आदमी की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। दोस्तों एंड सीन में हम हुदा को देखते हैं जो कहती है कि आमिर और ऐना को मरना होगा क्योंकि उन्होंने अपना प्रॉमिस तोड़ा है और उसके हस्बैंड को मार दिया है। और बस ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये मूवी असली कहानी पे बेस्ड है, जिसमें तोकाजी का असली नाम इस्कंदर बिन बहरान बताया गया है और वो एक डेविल वर्शिपर था। और इस मूवी में तोकाजी को इब्लिस जिन की मदद लेते हुए दिखाया गया है। दोस्तों मैं यहाँ आपको एक और बात बता दूं कि इमरान हाफिजम का वही दोस्त है जिसने हाफिजम को तोकाजी का नंबर दिया था। इमरान तोकाजी के साथ काम किया करता था और उसने तोकाजी के सामने हाफिजम और मरिया को चारे की तरह रखा ताकि उसे कुछ कमीशन मिल सके।
और तोकाजी और हुदा ने मरिया के केक में जादू टोने की चीज़ें डाली थी जिससे वो पजेस्ड हो गई थी। और बॉक्स में जो तावीज़ तोकाजी ने हाफिज़म को दी थी दरअसल वो पोजेशन को बढ़ाने के लिए थी। दोस्तों, डेविल हमेशा इंसानों का दुश्मन रहा है और वो आदम या एडम के बच्चों को यानी इंसानी नस्ल को ख़त्म करना चाहता है, इसीलिए वो ये सब तोकाजी के जरिए करवा रहा था। तोकाजी को डेविल ने इसीलिए जिंदा नहीं किया क्योंकि तोकाजी ने डेविल पे विश्वास किया जो कि हमेशा इंसानों का दुश्मन रहा है। और इस मूवी में वो खुद तोकाजी से कहता है कि तोकाजी को डेविल पे विश्वास नहीं करना चाहिए था। दोस्तों, जब आमिर ने अपने परिवार को आज़ाद करवाया तो तोकाजी का काला जादू खत्म हो गया, इसीलिए डेविल ने तोकाजी को उसके हाल पे छोड़ दिया। तो दोस्तों, ये था मेरा movie explaination Malaysian horror Penunggang Agama part one को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर आपके अभी भी कुछ सवाल हैं तो आप मुझसे comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.